नमस्कार दोस्तों, Vishal Ayurved Amratanaam में मैं डॉक्टर Vishal Shivhare आप सभी का सहृदय से स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं आज आपको पथ्य कल्पना के विषय में बताऊंगा। पथ्य कल्पना से आप क्या समझते हैं? दोस्तों, पथ्य कल्पना का बेसिक जो इंग्लिश में अर्थ है वो Preparation of diet, यानी हम डाइट के विषय में यहाँ बात कर रहे हैं। आयुर्वेद में बहुत विशेष स्थान है पथ्य कल्पना का। आयुर्वेद में विशेष रूप से यह एक अन्य कल्पना है जो आहार विहार में बहुत ही अति आवश्यक है। आहार विहार अर्थात अगर आपका आहार विहार अच्छा है, आहार विहार आपके शरीर को सूटेबल है, तो आप जीवन में कभी बीमार नहीं पड़ेंगे। इसलिए पथ्य कल्पना के एक अपने एक इम्पोर्टेंस है। भैषज्य कल्पना में ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। आप शुरू से लेकर आखिरी तक और आने वाली भी इसमें सीरीज में बनाऊंगा पथ्य कल्पना में, वो आप ध्यान से सुनिएगा। सिंपल और साधारण शब्दों में आप एक बात समझिए कि जो अपने शरीर को सूटेबल हो, हो सकता है कि स्वाद में अच्छा ना हो, लेकिन जब वो अपने स्टमक में जाएगा या पूरी बॉडी में पूरे घुलेगा और पूरी बॉडी में जब पोषण प्रदान करेगा तो वो अपने लिए पथ्य है। ये साधारण परिभाषा है। जैसे कि एक उदाहरण के लिए बताता हूँ, हरित की पथ्या नाम, चरक पच्चीस का एक छोटा सा कोटेशन, हरित की पथ्या नाम। पथ्या नाम से यहाँ तब तात्पर्य है कि हरड़ जो रहती है सभी रोगों में पथ्य है, हर व्यक्ति के लिए, यानी स्वस्थ व्यक्ति के लिए भी पथ्य है। हमको उसका सेवन करना चाहिए। इसके लिए अष्टांग में आप जाइए और चरक में जाएंगे, ऋतु हरित की के नाम से पूरा एक टॉपिक है, ऋतु हरित की, हर ऋतु में हरित की किस किस के साथ, किस किस द्रव्य के साथ लेना चाहिए, ये बताया गया है। हर ऋतु में छह प्रकार की ऋतु हैं, छह ऋतुओं के हिसाब से अलग अलग ऋतुओं के हिसाब से अलग अलग सहपान यानी अनुपान के साथ हरिती को लिया जाता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो एक रसायन का काम करता है, यानी अपनी बॉडी को आपकी पाचन शक्ति से लेकर हर चीज़ आपकी बॉडी में इंप्रूवमेंट कर देता है। कोई शरीर के लिए पथ्य है। ऐसे ही आयुर्वेद में अन्न कल्पना जो है, विशेष रूप से अन्न में अपन को क्या लेना चाहिए, क्या क्या सब, कोई भी अन्न अपन ले रहे हैं, कोई भी भोजन अपन ले रहे हैं, उसके साथ अपन ऐसा क्या लें जिसकी वजह से अब वो आहार अपन को पथ्य हो जाए। पथ्य होगा तो अपने स्वाभाविक है कि पाचन क्रिया अच्छी होगी, आपका इम्यूनिटी बूस्टर आपका अच्छा बढ़ेगा, ये सब चीज़ें चलेंगी। जैसे कई जगह कहा गया, जैसे, जैसे हरित की पथ्य है, ऐसे ही मैदा अपथ्य है। मैदे की जितने भी आइटम है अपथ्य है। अपने को खाने में जरूर अच्छे लगते हैं, स्वाद में अच्छे होते हैं, लेकिन जब वो शरीर के अंदर जाते हैं, जाकर के अपनी आंतों में चिपकते हैं और अपन को कॉन्स्टिपेशन पैदा करते हैं। जंक फूड जो आजकल आ रहा है अपथ्य है, खाने में अच्छे लगेंगे लेकिन अंदर आपको नुकसान करेंगे। स्वाभाविक है कि प्रारंभ में विष जैसा, बाद में अमृत जैसा, यानी जैसे प्रारंभ में अमृत जैसा और लेकिन बाद में विष जैसा, तो सेम वही प्रोसेस है पूरी बॉडी के साथ। तो ये बेसिक कंसेप्ट हैं। और किसी किसी व्यक्ति के शरीर के हिसाब से भी कोई चीज़ अपथ्य होती है, कोई नहीं अपथ्य होती है। ये चीज़ वैद्य डिसाइड करता है कि आपको क्या पथ्य है क्या पथ्य है। जैसे कि आपने एलोपैथी और आयुर्वेदिक, आप किसी भी पैथी में जाएंगे, आपको हमेशा कोई भी डॉक्टर कहेगा देखिए आप मूंग की दाल खाइए, आप लौकी खाइए, परवल खाइए, ये आपको हमेशा एक पथ्य कल्पना आपको, आपको पथ्य जो आपको पथ्य है जो आपको लेना चाहिए वो आपको को लिख के देगा, आपको बताएगा, आपसे कहेगा कि आप ठंडा पानी मत पीजिए, आप यानी कि आपके लिए आप अपथ्य है क्योंकि आपको शरीर को नुकसान पहुंचा रही है। तो ये बेसिक रूप से साधारण कंसेप्ट है पथ्य अपथ्य का। अब आचार्यों ने इसके अंदर डेवलपमेंट किया कि ये तो एक साधारण बात हो गई पथ्य अपथ्य की। अब इसमें उन्होंने कहा कि हम अन्न कल्पना के अंतर्गत यानी हम जो भी आहार ले रहे हैं उसमें हम कैसे पथ्य अपथ्य का डिसाइड करें कि क्या हमारे लिए पथ्य और क्या अपथ्य है। और दूसरा चीज़ इसमें ये जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जो चावल और जौ को उन्होंने मिला करके एक pathya kalpana बनाई है कि भाई आप जो भी खाने लें, खाना के साथ आपको इसका सेवन करना चाहिए, ये आपके लिए पथ्य रहेगा। तो इसके उन्होंने कुछ उदाहरण बताए हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि आचार्यों ने क्या क्या बातें कही। चरक ने भी एक डेफिनेशन पथ्य की दी है, तो आप देखिए डिस्प्ले पर। पथ्यं पथो अनपेतं यच्चोक्तं मनसः प्रियम पथ्य शरीरमार्गतम अपेत अनुकंपणम, यानी चरक ने दी है Cakrapani टीका में, और उसके नीचे दूसरा श्लोक दिया उन्होंने, स्वस्थ स्वास्थ्य रक्षणम मातुरस्य व्याधि परिमोक्षश्चेति पन्था तस्मादुपेतम पथ्यम। ये Cakrapani का चरक संहिता की Cakrapani टीका है, उसमें ये चीज बताई गई है। और उसमें इसका जो बेसिक अर्थ है वो ये है, the root terms for pathya is path which means the channel of the body. साफ साफ कह दिया उन्होंने कि वो ये वह रास्ता है जहां पे आपके बॉडी के क्या क्या चैनल्स हैं, जहां आपके स्रोतस हैं, उन स्रोतसों की जो स्रोतों शुद्धि करता है ये आपका pathya kalpana के द्वारा ही होता है। आचार्य कश्यप ने भी इसके ऊपर बहुत बड़ी एक बात कही है, वो भी आप डिस्प्ले पे देखिए। श्लोक श्लोक लिखा है, तुष्टि पुष्टि घृति बुद्धि उत्साहम पौरुषम बलम सैरस्वम ओजस्त तेजम जीवितम प्रतिभा प्रभा आहार देव जायन्ते एवं अवा गुणागणाम तदात्मानं हिताहितम काले भुज्यन्तिम षडस्रम। कश्यप संहिता का श्लोक है चौथे अध्याय का। ये इसमें इन्होंने कुछ डेफिनेशन दी है अलग अलग कि, कि इसका मतलब क्या क्या। आचार्य कश्यप ने कहा कि आप पथ्य अपथ्य को कैसे पहचानेंगे कि कोई चीज़ आपके लिए पथ्य है कि क्या पथ्य है, खाने के बाद आपको कैसा फील होना चाहिए। तो उस विषय पे आचार्य ने आचार्य कश्यप ने बहुत अच्छा ये श्लोक दिया हुआ है। अब इस श्लोक पे जो अर्थ है वो देखिए, डिस्प्ले पर देखिए। इसमें लिखा है जैसे तुष्टि, तुष्टि मतलब सेटिस्फेक्शन, पुष्टि मतलब नरिशमेंट, धृति मतलब यानी बुद्धि का विकास करने आपका, फ्रिमनेस या बुद्धि, बुद्धि का मतलब इंटेलेक्चुअल पौरुष, वौलर, कौरेज, बला, बल, बल मतलब स्ट्रेंथ, आपका स्वर, स्वर मतलब आपकी वॉइस, अपीलिंग वॉइस, आपकी वॉइस कैसी अच्छी होगी। ओज, ओज मतलब इम्यूनिटी, तेज, तेज का अर्थ है आपकी शार्पनेस, बैलेंस, तेज आपका जो शरीर पे, आपके चेहरे पे जो तेज दिखेगा, आपका एक जो प्रभाव दिखे उसको तेज कहते हैं। इसके बाद आपका आता है जीवन, यानी आपकी सस्टेन लाइफ, जीवन एंड प्रतिभा, प्रतिभा मतलब आपकी क्लेवरनेस आपका, और प्रभा मतलब रेडियंस। आचार्यों ने कई जगह एक श्लोक के माध्यम से ये भी कहा है कि हमको अगर औषधि की कोई आवश्यकता नहीं पड़ेगी अगर हम पथ्य कल्पना का ही उपयोग करेंगे। अब सुश्रुत क्या कहते हैं इस विषय पे, वो आप सुनिए। जैसे कि यहाँ पे आप श्लोक देखिए, श्लोक में लिखा हुआ है मैंने सिक्त के रहितो मंड पेया सिक्ते समविंतता यवागु बहुत सिक्था स्यात विलेपी विरल दवा। सुश्रुत ने ये कहा हुआ है। तो इसका अर्थ है सिक्तो रहितो मंडहा। आपने इस कोटेशन को लिया तो ये मंड चार प्रकार के, देखो ये औषध अन्न कल्पना होती है, मैं आपको समझा दूं। मंड, पेया, यवागु, विलेपी, ये चार प्रकार की कल्पना है। अभी क्या बला है ये आपको बताता हूँ। ये बहुत बड़ा टॉपिक है, हम अलग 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 क्लास में अलग अलग टॉपिक को लेंगे। जैसे कि बताया ये पथ्य कल्पना पूरी एक सीरीज में चलेगा, हमको पूरा इसी पे काम करना है। अब ये क्या चीज़ है, आप इसके बारे में पहले सूक्ष्म नॉलेज लीजिए कि क्या है। तो साधारण परिभाषा सुश्रुत ने कहा सिक्त के रहितो मंडा, यानी जिसमें सिक्त भाग कम हो। अगर अपन घर में कोई चावल, कोई चावल अगर हम बनाते हैं, चावल अगर बनाते हैं, चावल जिसमें अपन कुकर में नहीं बना रहे हैं चावल, जिससे अपन को साधारण उसमें बना रहे हैं पात्र में। पहले मिट्टी के पात्र लेते थे, आजकल अपन स्टील के या फिर कोई बर्त-, कोई भी अपन पीतल के पात्र ले सकते हैं। तो यहाँ पे मंड का मतलब स्वाभाविक है, मंड का मतलब माड़ होता है। आपने चावल के सिक्त भाग थोड़े कम रहे उसमें और माड़ माड़ बन गया तो कहलाता है वो मंड कल्पना। सिक्त के रहितो यानी रहित मतलब नहीं है, सिक्त के रहितो मंडा यानी जो सिक्त रहित हो उसे मांड कहते हैं। मंड के लिए कहा only supernatant liquid part taken leaving the boiled rice, this is a mand. दूसरा आपका टॉपिक आता है पेया। पेया के लिए कहा गया आचार्य ने पेया सिक्तो समन्वयता, यानी पेया जिसमें सिक्त भाग भी होगा और माड़ भी होगा, दोनों मिला करके एक चावल बनता है जिसमें माड़ भी अधिक हो और चावल भी अधिक हो, मतलब दोनों बराबर मात्रा में हो, तो इसको यहाँ पे पेया कहेंगे। स्वाभाविक यहाँ पे पेया बोल रहा है यानी पीने के लिए बोल रहा है। कोई पे पिएंगे तो क्या कहेंगे, आप अगर कुछ पी रहे हैं तो स्वाभाविक एक साधारण शब्द है पेया, तो उसमें कहीं कोई आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। इसके लिए कहा गया है equal solid rice part and liquid portion are taken.
दोस्तों इसके बाद जो थर्ड टॉपिक आता है यवागु बहुत सिकता स्यात, यानी यवागु जो है, यवागु क्या चीज है। अब यवागु तो बहुत बड़ा टॉपिक है, यवागु के बारे में अगर पढ़ाने बैठा तो कई दो क्लासें खत्म हो जाएंगी, लेकिन यहाँ पे यवागु का वही, यहाँ पे एक्चुअल में यवागु जो शब्द है ये सबके लिए उपयोग होता है। अभी क्यों उपयोग होता है, कैसे होता है, ये आपको मैं बाद में बताऊंगा। लेकिन यहाँ पे साधारण अक्षरों में ये यवागु बताया गया है, जो सुश्रुत ने सिंपल यवागु की परिभाषा बता दी कि जिसमें मांड का भाग कम हो, यानी जो लिक्विड पार्ट कम हो और चावल का भाग ज़्यादा हो, यानी चावल जिसमें अधिक मात्रा में उसे यवागु कहते हैं। यव से अर्थ मतलब है जौ, मतलब जौ वाले पार्ट को अपन कहते हैं यव। तो यहाँ पे वही चीज समझ में आ रही है, यवागु यानी मांड का भाग कम है, चावल का भाग ज्यादा है, तो इसको कहते हैं अपन यवागु। इसके लिए कहा गया है कि more solid rice portion and less liquid part taken together. अब इसके बाद आता है आपका विलेपी। अब विलेपी के लिए बोला गया है यहाँ पे विलेपी विरल द्रवा। सीधी सी बात है, विरल द्रवा यानी जो द्रव रहित हो, यानी इसमें चावल के भाग बहुत ज्यादा हो लेकिन माड़ का भाग मतलब ये, ये जो लिक्विड पार्ट है अत्यल्प हो, तो इसको कहते हैं अपन विलेपी, यानी लेप वाला भाग थोड़ा ज्यादा हो। चावल रहेगा तो लेप लेपन रहेगा उसमें, कोई चावल का भाग ज्यादा है, माड़ का भाग कम है। अगर अपन कोई भी सपोज अपन कोई कल्क बनाते हैं तो स्वाभाविक है कि इसमें सॉलिड पार्ट थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा, तभी अपन चूर्ण से कल्क बना सकते हैं, और उसमें जो पानी का मात्रा कम रहेगी। तो अगर इसमें तुलना करें चूर्ण की यानी कल्क की, ये सब समझाने के लिए आपको बता रहा हूँ, तो यहाँ विलेपी का अर्थ वही है, विलेपी यानी लेप, लेप से संबंधित है। विलेपी, वी मतलब ये विरल द्रवा यानी आपका माड़ का भाग कम रहेगा, चावल का भाग थोड़ा ज्यादा रहेगा, तो उसको अपन कहते हैं विलेपी कल्पना। इसके लिए तो फिर कहा गया है only solid rice part is taken. दोस्तों ये तो आपने सुश्रुत के अनुसार पढ़ लिया, लेकिन डलहन ने कुछ एक अलग तरीके से इसको डिफाइन किया है कि हमको कितनी मात्रा में आपको जल की मात्रा कितनी लेनी है, क्योंकि अपन जब भी कोई ये पथ्य कल्पना बनाएंगे, इस पथ्य कल्पना जब भी अपन बनाएंगे तो उसमें कितने मात्रा पानी की लेनी है, कितने पानी में हमको चावल को उबालना है। तो इसके लिए डलहन ने एक छोटे से कोटेशन दिए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप उसको देखिए, मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों डलहन ने एक हमेशा अब डलहन ने एक ऐसी परिभाषा दी है इस पथ्य कल्पना के विषय में कि आप अपने मंड ले लिया, विलेपी, यवागु और आपका अन्न अन्न यवागु मंड विलेपी, आपने अगर ये चार चीज़ें ली हैं तो उसमें चावल के साथ जल की मात्रा कितनी होनी चाहिए, जल की मात्रा पर उसने विशेष जोर दिया है। तो वो कह रहा है, जैसे डलहन ने कहा, डलहन ने तो जो जिसने सुश्रुत की टीका की है डलहन ने, तो टीका में उन्होंने कहा अन्न पंच गुणे तोय, यानी अन्न को जो है पांच गुना जल में, यानी चावल का जो कण है उससे पांच गुना जल लेंगे, यानी आप तब जाकर के आपका अन्न कल्पना पूरी होगी।
यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, यहाँ पर पेया का उपयोग नहीं किया जा रहा, क्योंकि वो यहाँ पे लल्हट ने पेया नहीं माना, यहाँ पे उन्होंने अन्न मान लिया कि भाई अन्न है, अब अन्न कैसे भी हो सकता है। यहाँ पे पेया का उपयोग नहीं, यहाँ इसी में पेया समाहित है। उन्होंने कहा अलग से पेया का वर्णन करने की आवश्यकता नहीं है, तो उन्होंने यहाँ पे कह दिया कि भैया अन्न है, अन्न के साथ आप पांच गुना जल को ले लें, पांच गुना जल का आप प्रयोग करेंगे चावल के कंड से तो उसको अन्न कहलाएगा, यानी अन्न यानी अपन जो खाते हैं। इसको यवागू के लिए कहा छह गुना जल, यवागू के लिए उन्होंने कहा छह गुना जल, यानी यवागू षट गुणे, यवागू षट गुणे पचेत, यानी षट गुणे जो लिया है यवागू षट गुणे, यानी आपका जल को छह छह गुना जल लिया। मंड, मंड के लिए चतुष्गुणे मंड, चतुष्गुणे मंड यानी मंड को चतुष्गुणे, चतुष चतुर्दश गुणे मतलब होता है चतुर्दश मतलब चौदह, चौदह गुना जल अपन को मंड में लेना है। और स्वाभाविक कि माड़ में चावल बहुत ज़्यादा रहेगा, चावल माड़ में स्वाभाविक कि चावल बहुत कम होगा, पानी ज़्यादा होगा, इसलिए यहाँ पे बात कर रहे हैं अपन चौदह गुना जल की। फिर आता है विलेपी, विलेपी के लिए उन्होंने कहा विलेपी तो चतुर्गुण है, यानी विलेपी में चार गुना जल अपन को लेना चाहिए, क्योंकि अपन आपको मालूम है कि माड़ कम रहेगा चावल ज़्यादा रहेगा। तो ये एक साधारण बात हो गई। अब इसके लिए सिद्धिनंदन मिश्र की किताब में एक बहुत अच्छे से उन्होंने एक दोहे के रूप में इसको प्रस्तुत किया है। दोहा बहुत इंपॉर्टेंट है, आप चाहो डिस्प्ले पे भी देख सकते हो, डिस्प्ले पे दिखा देता हूं मैं आपको, और मैंने यहाँ भी लिखा हुआ है। आप देखते हैं अन्न विलेपी मंड यवागु, यानी अन्न, अन्न विलेपी, विलेपी नीचे वाला है, विलेपी मंड यवागु पाँच चार चौदह छः लागू, पाँच चार चौदह छः लागू, सिद्धिनंदन मिश्र में ये दिया हुआ है, आप वहाँ जाके पढ़ सकते हैं, डिस्प्ले पे भी दिखा देता हूँ, आप देख सकते हैं। तो आप ये कभी ज़िंदगी में नहीं भूलेंगे। आपको इस श्लोक भी अगर याद ना रहे तो आप इस केवल इसके केवल अन्न विलेपी मंड यवागु पाँच चार चौदह छः लागू, ये आपको याद रहेगा। तो ये दोस्तों ये आपको एग्जाम की दृष्टि से बहुत आपके लिए उपयोगी रहेगा। दोस्तों आपका यहाँ पे पूरा ये मैंने आपको pathya kalpana के विषय में बता दिया। अब आने वाली सीरीज में मैं आपको पूरा अन्न बबागु मंड विलेपी आपका पेया ये पूरा डिफाइन आपको करके दिखाऊंगा कैसे कैसे आचार्यों ने इसको इतने बढ़िया तरीके से डिफाइन किया है, और बहुत विस्तार से और बहुत अच्छे तरह से मैं आपको आने वाली सीरीज में बताऊंगा, क्योंकि ये बहुत बड़ा टॉपिक है और अच्छा टॉपिक है। दूसरा चीज़, अपन जो अपना अभी तक पढ़ा है पूरी तरह से एक तरह से डाइट के ऊपर है, यानी जो Preparation of diet, यानी अपनी डाइट की प्रिपरेशन कैसी होनी चाहिए, इसके विषय में पूरी चर्चा यहाँ पे की गई है। तो अपना ये pathya kalpana खत्म होता है। अब मैं आपको अगले वीडियो में जल्दी मिलता हूँ। अब मुझे आज्ञा दीजिए, धन्यवाद।